बारत और थाइलेंड के बीच सिक्षा और संस्कुतिक शेतर में दो समझावतों पर हुए हस्ताक्षर नई दिल्ले में प्रधानमंद्री नर्यंद्र मोदी ने थाइलेंड के प्रधानमंद्री प्रयूत चान उचासे की दुपक्षिय वारता प्येम मोदी ने कहा थाइलेंड की लुक वेस्ट और भारत की एक्ट इस्ट नीती के मिलने से दोनों देशों के बीच साज़ेदारी के उज्जल वविश्य का रास्ता साफ रक्षा और नौवहन के शित्र में सहयोग पर दोनों देशों के बीच बनी सहमती भारत और नामी बिया के राष्टपरतियों ने संग्युक राष्ट शुरक्षा परिशद और उसके प्रमुक संगटनों में सुधार पर दिया जूर भारत ने नामी बिया के साथ दो समझवाогनों पर किये दस्तकरत जमकश्मीर के सुपूर में आतनकवादियों के साथ सुरक्षाबलों की मुठभेड खत्म मुठभेड में सुरक्षाबलों ने दू आतनकवादियों को मार गिराया एहमदाबाद की एसाइटी कोड ने गुलबर्ग सोसाइटी नरसंगहार मामले के 24 आरोपियों को सुझनाई सजार में 11 दोशियों को आजी बन कारावास की सजा इसी मामले में 12 दोशियों को 7 वर्ष की और एक अन्य को 10 साल की सजा सुनाई गई बिहार इंटर टॉपर्स घोटाला मामले के मुख्या रोपी बच्चा राय को पुलिस ने दो दिन की रिमांड पर लिया बारत के पहले सुदेशी प्रसिक्षक एयरक्राफ्ट हिंदोस्तान टर्बो ट्रेनर फोटी ने आज पहली बार बैंगलूरू के HAL एरपोर्ट से उडान भरी बारत के लिए एतिहा सिक्षन रक्षा मंतरी मनुहर पारी कर रहे मौजू जारखन के गिरीडी में सुरक्षा बलो और नकसरगियों के बीच मुठभेड खत्म इस मुठभेड में CRPF का एक जवान शहीद बांगलादेश के ठाका में रामक्रश्ण मिशन को I.S. की ओर से धमकी भरापत्र मिलने के बाद भारती हाई कमिशनर ने बांगलादेश पुलिस और विदेश मंतराले सिक्या संपर्क वहां की पुलिस ने दिया सुरक्षा का पूरा भरोजा दिल्ली की भाजबा सांसत मिनाक्षी लेखी का दिल्ली सरकार पर आरोग कहा सरकार क्लस्टर बस्तेवा की यार में दिल्ली परिवहन निगम को खत्म करने का काम कर रही है टेंकर घोटाले में दिल्ली सरकार की मनशा पर सबाल उठाते वे मिनाक्षि लेखी ने कहा कि जिन चीला देख्षित के घोटालों का नाम लेकर दिल्ली की सत्ता पर आम आदमी पाटी काविज हुई अब वो उसकी जाच क्यों नहीं करा रही मौसम विभाग ने उत्तरा खंड में अगले पांच दिनों में हलकी से मध्य बारिश होने का अनुमान जताया साथी कुछ स्थान पर तूफान के साथ आंधी चलने के भी विभश्यवाने की है अमेरिकाने परवाणू आपूर्ती करता समूह के देशों से भारत के स्थाई सदस्यता के दावे को समर्थन देने की की अपील भारत के साथ सैने सहयोग बढ़ाने से जुड़े बिलके अमेरिकी सिनेट में सर्व सम्मती से पास होने के बाद आया बयान इराक की सेना ने फलुजा में इस्लामिक स्टेट के आतंकियों से मिनिसिपल बिल्डिंग को अपने कबजे में लिया अभी बीश शहर का काफी बड़ा हिस्सा आतंकवादियों के कबजे में भारत और जिंबावे की बीच तीन टी-टी मैचों के सिरीज कल से पिछले साल हुई दो मैचों के सिरीज एक-एक से रही थी पराबर ब्रिटेन में चल रही चेंपियंस ट्रॉफी हॉक्ई टोनमेंट के फाइनल में भारत का मुकाबला आज बीश चेंपियन आस्ट्रेलिया से ब्रिटेन और बेल्जिम का मैच ड्रॉ होने से फाइनल में पहुचा भारत